ये वाली और इसके बाद वाली दो और वीडियोस में हम फ्रैक्शनल रिजर्व बैंकिंग को मजमूई तौर पर समझ कर उस पर तबसरा करेंगे और ये जानेंगे कि किस तरह जहां ये बैंकारी निज़ाम सारिफीन के लिए आसानियां लाता है, वहीं पे उसमें मौजूद चंद अनासिर थोड़े नुकसानदेह भी होते हैं। तो एक दफ़ा फिर बताती चलूँ कि फ्रैक्शनल रिजर्व बैंकिंग सिस्टम, जो कि FRB भी कहलाता है, बैंकारी का वो निज़ाम है जिसमें सारिफीन का बैंक में जमा कराए गए पैसे का एक फ्रैक्शन या हिस्सा रिजर्व कर दिया जाता है, यानी महफूज बना दिया जाता है या यूं कह लें कि अलग कर लिया जाता है, और बाकी का पैसा किसी कारोबारी सरमायादारी पे लगा दिया जाता है, जिसके बदले बैंक सूद कमाता है। जो हिस्सा अलग किया जाता है वो इस ख्याल से अलग किया जाता है कि अगर कभी इस सारिफ को उसके पैसे की ज़रूरत पड़ी तो उसको वो पैसा लौटाया जा सके। जी बिल्कुल, सारिफीन को इस बात का अंदाज़ा नहीं होता कि उनका पैसा दर हकीकत बैंक के पास है ही नहीं, और जिसको दिया गया है उसको वो जानते नहीं। ये न बताने के पीछे वजह ये होती है कि सारिफ सूद का तकाजा न कर ले। ज़ाहिरी बात है, अगर मुझे पता चलेगा कि मेरे पैसे से बैंक सूद कमा रहा है तो मैं तो चाहूँगी ना कि मेरे पैसे का फ़ायदा मुझे भी हो। इसीलिए आम तौर से ये बात सारिफीन को बताई नहीं जाती, लेकिन कुछ मौक़ों पर बता भी दी जाती है और सूद भी अदा कर दिया जाता है। जैसे कि आपने अक्सर फिक्स्ड डिपॉजिट अकाउंट्स का नाम सुना होगा। ऐसे अकाउंट्स में पैसा डालते हुए सारिफीन को पता होता है कि उनका पैसा सरमायादारी पे लगाया जाएगा और एक मुद्दत तक उनका उस पैसे पर कोई हक नहीं, उसके बदले उनको एक मुनासिब रकम का सूद मिलता रहेगा। वैसे इस बैंकारी निज़ाम का एक फ़ायदा भी है, और वो ये कि उसको अपने मुल्क के स्टेट बैंक या सेंट्रल बैंक की सपोर्ट हासिल होती है। एक नुकसान भी है, और वो ये कि ये निज़ाम खुद में मौजूद सारे ही इदारों को एक दूसरे के लिए लाजिम व मलजूम बना देता है। वैसे सिर्फ नुकसान की हद तक, फ़ायदे में नहीं। इसको समझते हैं एक मिसाल से। मिसाल के तौर पे किसी मईशत में ये तीन बैंक्स हैं, जिसमें से ये दो तो बिल्कुल ठीक काम करते हैं, मगर ये तीसरा वाला थोड़ा रिस्की प्रोजेक्ट्स में पैसा लगाता है, और यही वजह है कि बाकियों से बहुत ज़्यादा मुनाफा कमाता है और अपने सारिफीन को मुनाफा भी बाकियों से ज़्यादा देता है। तो यानी उसकी कामयाबी सिर्फ उसकी कामयाबी है। उल्टा उसकी कामयाबी का असर ये है कि लोग इसके दिए हुए अच्छे मुनाफे की वजह से सारा पैसा इसके पास लगाना चाहते हैं, दूसरे बैंकों के पास नहीं आना चाहते।
लेकिन फ़र्ज़ करते हैं कि उसकी इसी आदत की वजह से एक दिन उसको बहुत बड़ा नुकसान हो जाता है और बात बैंक रन तक आ जाती है। बैंक रन यानी सारिफीन का बैंक की तरफ अपना पैसा वापस लेने के लिए दौड़ लगाना। बैंक रन ज़्यादातर दीवालिये की निशानदही कर रहा होता है, क्योंकि जाहिर है अगर सारे ही सारिफीन अपना पैसा वापस लेने आ जाएंगे तो बैंक के पास क्या बचेगा। इस किस्म का नुकसान सिर्फ एक बैंक का नहीं होता बल्कि पूरे बैंकारी निज़ाम का होता है, क्योंकि अगर लोगों का एक बैंक से भरोसा उठा तो फिर तो सभी बैंकों से उठ जाएगा और सारे ही सारिफीन बैंकों से अपना अपना पैसा वापस लेना शुरू कर देंगे। लिहाजा यहाँ सबको इस बैंक का साथ देना पड़ जाता है, यानी फ़ायदा सिर्फ उसका और नुकसान सबका।